परिचाय जनन की विभिन विधियों के माध्यम से ब्रेट पर कॉलोनिया बनाते हैं। मा मैं इसके बारे में और अधिक जानना चाहता हूँ। ठीक है, मैं तुम्हें बताती हूँ। उत्यश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। जनन को परिभाशित करना, लेंगिक तथा अलेंगिक जनन के बीच अंतर समझना, अलेंकिक जनन के विभिनप्रकार की पहचान करना, लेंकिक जनन की विभिनखटनाओं की पहचान करना जनन जनन जैविक प्रक्रिया है जिसके दौरा नय संत्ति जीव अपने जनकों से उत्पन्नि किये जाते हैं जनन की दो विदिया हैं अलेंगिक जनन यह जनन की एक विदी है जिसके द्वारा संतती एकल जनक से उत्पन होते हैं और संतती अनुवनशिक रूप से समरूप होते हैं ऐसा जीव जिसकी अनुवन्शिक जानकारी जनक जीव की अनुवन्शिक जानकारी के समान होती है कलोन कहलाता है लेंगिक जनन या एक जैविक प्रक्रिया है जिसके द्वारा जीव अनुवन्शिक रूप से भिन संतती उत्पन्ने करते हैं जिन में जाती के दो प्राया भिन सदस्यों की योगदान से अनुवनशिक पदार्थ का संयोजन होता है। अलेंगिक जनन के प्रकार क्या आप जानते हैं कि जीव अलेंगिक जनन कैसे करते हैं? एक जीव निम्न प्रकार से अलेंगिक जनन कर सकता है। दुई खंडन, मुकुलन, कायक प्रवर्धन, बीजाणों निर्मा, विखंडन और अनिशेक जनन दुई खंडन, दुई खंडन में एक कोशिका दू भागों में विभाजित होती है और प्रतेग भाग व्यस्क जीव के रूप में तीवरिता सेवरिधी करता है अनेक एक कोशिकी जीव दुई खंडन द्वारा अलेंगिक जनन करते हैं उधारण, अमीबा, पैरामीसियम निम्नलिकित आरेक दुई खंडन की प्रक्रिया द्वारा एकल कोशिका का दो भागों में विभाजन दर्शाता है मुकुलन मुकुलन की प्रक्रिया में जनक कोशिका द्वारा छोटी कलिकाएं उत्पन्नी की जाती हैं जो प्रारंब में जनक कोशिका से जुड़ी रहती हैं और अंत्ता प्रतक होकर नएव जीव में परिपक्व होती हैं जीव जो मुकुलन द्वारा जनन करते हैं उनमें यीस्ट हाइड्रा शामिल हैं। निम्ण आरेक जनक हाइड्रा पर विक्सित हो रही कलिका को दर्शाता है। काईक प्रवर्थन काईक जनन एक प्रकार का अलंगिक जनन है जो उन पौधों में पाया जाता है जहां नए व्यश्टी विद्यमान पौधे की काईक प्रवर्थ कहलाने वाली सनचनाओं से बनते हैं। ऐसे काईक प्रवर्थ में रनर, प्रकंद, सगर, कंद, भूस्तरी, बल्व आधी शामिल हैं। आरेक में दर्शाय गई आलू की अंकुरन शील कलिकाओं में नई संतती को जन्म देने की शमता होती है। बीजाणू निर्माण अनेक बहुकोश के जीव अपने जैविक जीवन चक्र के तौरान बीजाणू बनाते हैं। ये बीजाणू अनुकूल परस्तितियों में नई संतती में विक्सित हो जाते हैं। विखंडन विखंडन अलेंगेक जनन का एक रूप है जहां एक नया जीव जनक के एक खंड से वृध्धी करता है। अनेक जीव जैसे की लाइकेन, कुछ कवाक और पौधे विखंडन त्वारा अलेंगेक जनन करते हैं। निम्नार एक इस्पाइरो गाईरा के खंड दर्शाता है। अनिशेक जनन अनिशेक जनन एक प्रक्रिया है जिसमें एक अनिशेचित अंड एक नए व्यस्टी में विक्सित होता है। ये कुछ कीटों, मचलियों, मेंधक और छिपकलियों में होता है। उधारण, वे पटेल छिपकली में अनिशेक जनन जैसा की आरेक में दर्शाया गया है। लेंगिक जनन दो विभन प्रकार की व्यस्तियों की अनुवनशिक जानकारी के सियोजन द्वारा नए जीवों को उत्पन करने की प्रक्रिया है। लेंगिक जनन की प्रक्रिया में निम्न लिखे तीन खटनाएं शामिल होती हैं। निशेचन पूर्व खटनाएं निशेचन खटनाएं और निशेचन पश्च खटनाएं निशेचन पूर्व खटनाएं वो खटनाएं हैं जो युकमकों के सनलैयन से पहले होती हैं और जिन में शामिल हैं। युक्मक चनन यह नर एवं मादा आगुनेत युक्मकों के गठन की प्रक्रिया है। ऐसे युक्मक हो सकते हैं सम युक्म की और विशम युक्म की। युगमग इस्थानांतरण निशेचन युगमणज बनाने के लिए युगमकों के सनलयन की प्रक्रिया निशेचन कहलाती है निशेचन दो प्रकार का होता है बाहे निशेचन सनलयन जीव के शरीर के बाहर एक बाहे माध्यम में होता है आंतरिक निशेचन सनले अन्जीव के शरीर के भीतर होता है निशेचन पश्च घटनाएं लेंकिक जनन की निशेचन पश्च घटनाओं में भुरून उद्भव शामिल है ये युक्मनज से भुरून के विकास की प्रक्रिया है इस दोरान युक्मनज कोशिका विभाजन, समसूतरन और कोशिका विभेदी करण से गुजरता है जैसा की आरेक में तरशाया गया है क्या आप जानते हैं? एरा बिडॉप्सिस ठालियाना एक छोटा पुश्पिय सर्सों का पादा है जो अलेंकिक जनन नहीं करता है हाला कि एरा बिडॉप्सिस के बीजांड में और गुनौट, नौ, साहिलेंसिस, ट्रांसपोसोन का प्योग करके इन लेंगिक पौधों को अलेंगिक बनाया जा सकता है इस प्रकार इन पौधों के काईक प्रवर्धन की व्यापक इस्तर पर संभावना पढ़ जाती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं जनन जैविक प्रक्रिया है जिसके दोरा नए संत्ति जीव अपने जनकों से उद्पन्ने किये जाते हैं जनन दो प्रकार का होता है अलेंगिक और लेंगिक अलेंगिक जनन जनन की एक विधी है जिसके दोरा संत्ति एकल जनक से उद्पन्न होते हैं और संत्ति अनुवन्शिक रूप से समरूप होते हैं एक जीव दुईखंडन, मुकुलन, काईक प्रवधन, बीजाडो, निर्माण, विखंडन अनिशिक जनन द्वारा अलेंगिक रूप से जनन कर सकता है लेंगिक जनन एक जैविक प्रक्रिया है जिसके द्वारा जीव अनुवंशिक रूप से भिन संत्ति उत्पन करते हैं जिनमें जाती के दो भिन सदस्यों के योगदान से अनुवंशिक पदार्थ का संयोजन होता है लेंगिक जनन में शामिल है निशेचन पूर्व घटनाए निशेचन एवं निशेचन पस्ट घटनाए